और अब आपको बताते हैं कि आखरी ओडीशा के बाला सोर में इतना बड़ा रेल हाथसा हुआ कैसे कैसे आखर तीन ट्रेने आपस में टकरा गई तो जानकारे के मतादिक सबसे पहले यश्वंत पूर हावरा एक्सप्रेस के डिबो के पट्री से उतरने की खबर सामने आई और यश्वंत पूर हावरा के डिबे पट्री से उतरे और उस तरoc गिरे जहां से शालिमार चिन्नाई कॉरूमंजल एक्सस को गुजरना था कोरोमंडल एक्सप्रेस पश्चे मंगाल के हावडा से चेन्नाई के लिए रवाना हुई थी जिसके रास्ते में यश्वंद पूर हावडा एक्सप्रेस के डिब्बे आ गए दोनों ट्रेनों में मौझूद 900 से जादा यात्रियों पर पड़ा जिनने घायल अवस्था में अस्पताल में भरती करवाए गया तो ये हम आपको बता रहे हैं कि हाथसा हुआ कैसे कैसे यहाँ पर तीन गाडियां तकराती हैं और फिर 233 यात्रियों की जान चली जाती है इंडिया रेफके टी में मौझूद हैं इसके अलावा यहाँ पर फायर ब्रिकेट की गाडियां मौझूद हैं 200 से जादा एंबुलेंस मौझूद है और ये तस्वीरे दिल को जगजोरने वाली है तस्वीरे भयावा है तस्वीरे अतीत में हुए रेल हाथसों की याद भी दिलाती है लेकिन इस साल का सबसे बड़ा रेल हाथसा ग्राउंड जीरो से यह सीधी तस्वीरे न्यूजटी इंडिया पर आप देख सकते हैं नीचे हेल्पलाइन नंबर्स भी लगतार हम चला रहे हैं जिसमें रेलवे की तरफ से ये हेल्पलाइन नंबर्स जारी किये ग दिलाती है लोग अभी अदर फस होई हैं 12 घंटे से उपर यहां पर राहत बचाव की काम को हो चुके हैं 12 घंटे से उपर हो चुका है जंदगीं को बचाने की जंग जारी है कि अगर एक बी जिनदगी इंडिवों के अनदर है तो फिर उसको बचाय जासके और कैसे यह जो 233 लोगों की जान चली गई है और Ground Zero पर News 18 इंडिया इस वक्त मौझूद है पलपल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं सबसे पहले हम आपको जानकारी दे रहे हैं जिसमें प्रधान मंतरी नरेंडर मोदी ने खुद रेल मंतरी अश्विनी वैशनव से फोन पर बात क और अभी जो घटनास्थल से तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं नवीन पतनायक अपसे कुछ देर में हाथसे वाली जगाप पर पहुंचेंगे और जो हमने ओडिशा के मुखिस अचिव को सुना उन्होंने कहा कि Rescue Operation को किस गती से हम अंजाम दे सकते हैं यानि कि कोशिश य पल से जल्द पूरा हो जो लोग अंदर फसे हुए हैं उनको बाहर निकाला जाए